दोस्तों, अब सभी लोगों को पता होगा repairing का काम करने के लिए soldering करना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। ऐसे में अगर आपको अच्छे से soldering करना है तो आपको soldering करने के लिए जो मटेरियल्स की ज़रूरत पड़ती है वो आपको बहुत ही अच्छा वाला चूज़ करना होता है। मैं लगभग चार साल से repairing का काम करता हूँ और repairing करते समय जो soldering का काम करता हूँ उसके अंदर मैंने बहुत सारे अलग-अलग टाइप का, अलग-अलग कंपनी का और अलग-अलग डिज़ाइन का soldering आयरन और उसके साथ साथ जो भी मटेरियल्स ज़रूरत पड़ती है सभी मैंने इस्तेमाल किया हूँ। तो इसलिए बहुत सारे लोगों का कमेंट्स आते रहते हैं मेरे पास कि आप कौन-कौन सा चीज़ और कौन-कौन सा मटेरियल soldering के लिए यूज़ करते हो उसके बारे में कुछ हमें बताइए। तो आज की इस video में मैं आप लोगों को मैं जितने भी चीज़ पर्सनली यूज़ करता हूँ soldering के लिए उन सभी का लिस्ट में आज के इस video में आपको देने वाला हूँ। तो अगर आप वाकई में जानना चाहते हो उन सारे मटेरियल्स के लिस्ट के बारे में तो इस video के नीचे जो रेड बटन दिख रहा होगा उसके ऊपर प्रेस कर दीजिएगा। उसके साथ साथ बगल में जो बेल आइकॉन दिख रहा है उसके ऊपर भी क्लिक कर दीजिएगा। इसमें क्या होगा कि मैं जब भी नया video डालूंगा आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा, इस video के नीचे एक लिंक मिलेगा जहां पे आपको लिखा रहेगा my daily use material for repairing work. तो उस लिंक के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस प्रकार के एक वेबसाइट ओपन हो जाएंगे, जो कि हमारा ही official website Deep electronics lab dot com. तो उस डॉट कॉम को आप जैसे ही ओपन करोगे आपके सामने कुछ इस प्रकार के हो जाएंगे और थोड़ा सा आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो सबसे पहले आपको soldering आयरन के बारे में जानकारी मिलेंगे। और यहाँ पे मैंने दो अलग-अलग soldering आयरन के बारे में मैंने बताया हूँ और दोनों में पर्सनली इस्तेमाल करता हूँ, जैसे कि देख सकते हो। एक तो एडजस्टेबल 60 वाट का soldering आयरन, दूसरा 25 वाट का soldering आयरन। मैं जब भी कोई बड़े चीज़ का repairing का काम करता हूँ और अगर वहाँ पे soldering का काम करना होता है तो मैं एडजस्टेबल वाला यूज़ करता हूँ, क्योंकि अगर मान लीजिए हमें कहीं से भी जो डायोड है वो निकलना है, जो कि 6 एम्पियर का डायोड होता है, तो उसको निकलने के लिए हमें 60 वाट वाला soldering आयरन की ज़रूरत पड़ेगी। उसके साथ साथ जब आप soldering कर रहे हो उस समय आपको लग रहा है कि हमारा soldering आयरन में टेम्परेचर कम है, जिसके वजह से अच्छे से soldering नहीं हो पा रहा है, तो आप उसी समय soldering आयरन के जरिए उसका जो नॉब आपको देखने को मिलता है उस नॉब को घुमा के आप उसका जो टेम्परेचर है वो घटा सकते हो और बढ़ा सकते हो। ये काफ़ी हमें एडवांटेज मिला है। इसलिए मैं soldering का काम करने के लिए सबसे पहले तो मैं प्रेफर करता हूँ ये 60 वाट का एडजस्टेबल वाला और उसके बाद 25 वाट वाला, जो कि आपको नोकीला बीट के साथ मिलेंगे। नोकीला बीट के साथ क्यों मैं आपको कह रहा हूँ, क्योंकि जब आप एसएमडी कंपोनेंट्स का repairing का काम करोगे उस समय आपको नोकीला वाला soldering आयरन की जरूरत पड़ती है। इसलिए ये जो देख सकते हो मेरे पास ये 25 वाट का soldering आयरन है, जिसके अंदर मैंने नोकीला वाला soldering बीट मैंने लगा के रखा हूँ। ये मुझे काफ़ी ज़्यादा काम में आता है। और ये जो दोनों soldering आयरन है मैं एक साथ गर्म करके रखता हूँ, क्योंकि कौन सा कब इस्तेमाल होंगे ये मुझे भी नहीं पता होता है। जब मैं सर्किट का repairing का काम करता हूँ तब उसके हिसाब से इन दोनों के अंदर से मैं चूज़ करके repairing का काम करता हूँ। उसके बाद हमारा अगला जो मटेरियल है वो है, आप यहाँ पे देख सकते हो Best soldering paste for repairing work. तो मैंने आपको यहाँ पे तीन अलग अलग टाइप का आपको soldering पेस्ट देखने को मिलेंगे। सबसे पहले तो आप यहाँ पे देख सकते हो किंग बो का पेस्ट है, जो कि मार्केट में साढ़े चार सौ, पाँच सौ, छह सौ रुपीज के अंदर मिलती है ये पेस्ट, और ये काफी अच्छा आपको पेस्ट देखने को मिलेंगे। पहले जो किंग बो वाला पेस्ट है ये मैं इस्तेमाल करता हूँ। कोई भी आईसी को अगर हमें रिबॉलिंग करना है उस समय हम इस किंग बो का soldering पेस्ट को इस्तेमाल करता हूँ। उसके बाद दूसरे नंबर पे आप देख सकते हो ग्रीज पेस्ट। ये ग्रीज पेस्ट मैं यूज करता हूँ जब कोई भी वायर किसी भी जगह पे लगाना होता है तब मैं इसको इस्तेमाल करता हूँ। और तीसरे नंबर पे आप देख सकते हो लिक्विड soldering फ्लक्स। ये बहुत सारे लोगों के पास नहीं रहता है, लेकिन ये काफ़ी अच्छा है। अगर मान लीजिए आपके पास कोई नया पीसीबी आया है और उस पीसीबी के अंदर आपको सोल्डर करना है, उस समय अगर आप इस फ्लक्स को थोड़ा सा वहाँ पे लिक्विड डाल दोगे या उसके बाद वहाँ पे soldering का काम करोगे तो बहुत ही बढ़िया सा आपको soldering देखने को मिलेंगे और जल्दी से वो चिपक जाएगा। उसके बाद अगर हम अगले मटेरियल की बात करें तो वो है सोल्डर वायर। ये सोल्डर वायर आपको मार्केट में अलग-अलग कंपनी का देखने को मिलेंगे, लेकिन मैं जो पर्सनल यूज़ करता हूँ वो sixty three by thirty seven और सिक्सटी बाई फोर्टी ये दोनों में इस्तेमाल करता हूँ, क्योंकि क्योंकि ये जो दो सोल्डर वायर है सबसे ज़्यादा बेस्ट है मार्केट में। अगर आप जानना चाहते हो कि ये दोनों सोल्डर वायर क्यों बेस्ट है तो आप नीचे कमेंट करके बताइए, इसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बना दूंगा और सभी कुछ कैलकुलेशन करके भी मैं आपको बता दूंगा। तो हमारा अगला जो मटेरियल है वो desoldering pump and desoldering wire. ये क्यों ज़रूरी होता है, मान लीजिए आपके पास कोई सर्किट आया है और उसको repairing करोगे और repairing करते समय हमें बहुत सारे कंपोनेंट्स को खोलना होता है, और जब हम कोई डीप पैकेज का कंपोनेंट्स को खोलता हूँ उस समय उस लेग्स पे जो भी सोल्डर लगा होता है तो उस लेग से सोल्डर वायर को रिमूव करने के लिए हमें डिसोल्डरिंग पंप या डिसोल्डरिंग वायर की ज़रूरत पड़ता है। तो चाहे तो आप इसको भी परचेस कर सकते हो। उसके बाद हमारा अगला फुल एंड फाइनल जो मटेरियल है वो टिप क्लीनर, क्योंकि ये जो मटेरियल है ये बहुत ही यूजफुल चीज़ है और आपके पास ये होना ही चाहिए अगर आप repairing का काम करते हो या अगर आप कोई भी सोल्डर का काम करते हो, क्योंकि soldering करते समय हमारा जो soldering आयरन में टिप लगा होता है उस टिप को क्लीन करने के लिए ये हमारा टिप क्लीनर की जरूरत पड़ती है। तो दोस्तों आपको पता चल गया होगा कि मैं soldering करने के लिए कौन-कौन सा चीज़ और कौन-कौन सा मटेरियल्स यूज़ करता हूँ अपने shop के अंदर। तो दोस्तों अगर आप इन सारे मटेरियल्स को परचेस करना चाहते हो तो इस video के डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट पे जो लिंक आपको मिलेगा उस लिंक पे क्लिक करके ही आपको इन सारे मटेरियल्स का लिस्ट भी आपको मिल जाएंगे और लिस्ट के साथ साथ आपको सभी का परचेस करने का लिंक भी आपको मिल जाएंगे। तो अगर इस video को अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने सारे टेक्नीशियन दोस्तों को इन video को शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी पता चले कि repairing का काम करने के लिए और खास करके soldering का काम करने के लिए कौन-कौन सा मटेरियल्स की जरूरत पड़ती है।